हेलो फ्रेंश मैं निलम आज हम बनाने वाले हैं नूव यर स्पेसल चॉकलेट केक फ्रेंट्स चॉकलेट केक तो सभी को पसंद होता है और जब फोकेशन हो नूव यर जैसा तो केक बनाना तो बनता है आपने हमारे क्रिस्मस केक के वीडियो पर बहुत सपोर्ट किया था इस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं आपके सपोर्ट से मुझे ऐसी ही टेस्टी रेश्पी बनाने का मोटिवेशन मिलता है और मेरे चैनल को भी बहुत होती है तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम चॉकलेट गनास बनाएंगे इसके लिए चॉकलेट को छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेंगे मैं यहां 100 ग्राम वाइट और 200 ग्राम डार्क चॉकलेट ले रही हूं आप नॉर्मल चॉकलेट भी ले सकते हैं अब इसमें 40 एमल दूट डालकर एक मिनर के लिए माइक्रो बेब में हीट करेंगे आप इसे स्पीम से भी फिखला सकते हैं अब इसे स्मूज टेक्चर आने तक मिक्स करेंगे अब हमारा चॉकलेट गणास रेधी है इसे दो पार्ट में डिवाइटकर देंगे एक पार्ट फरिज में और एक पार्ट रूम ट्यूज्चर पर थन्दा होने के लिए रखतेंगे अब हम चॉकलेट केक का बेस बनाएंगे इसके लिए हम 4 एक्स लेंगे और येलो पार्ट और वाइट पार्ट को अलग-अलग करेंगे अब हम वाइट पार्ट को साइड में रख देंगे और येलो पार्ट में 2 टी स्पून बेनिला एसंस और आधा टीस्पून नमक और वन फोर्थ कप देल डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें एक कप मैदा दो टेबल स्पून कोकुवापाउडर और आधा टीस्पून बेकिंग आइड करेंगे अब इसमें आधा कब दूद डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे दूद हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है जिससे हमारा बैटर लूज डो के फार्म में रहे बिल्कुल भी लीकुईडी जैसा ना रहे अब हम एक वाइट में एक टीस्पून विनेगर और आधा कब पिसी चीनी एड़ करके बीट करेंगे जब सुगर मिक्स हो जाए तब बचा हुआ आधा कब सुगर भी एड़ कर देंगे इसमें टोटल हमने एक कब सुगर एड़ किया है जिससे हमारे मिक्चर की कंसिस्टेंसी एकदम से गाड़ी हो जाए देखिए हमारे मिक्चर में इस्टिफ पीक आ चुकी है इसे चेक करने के लिए आप मिक्चर को टेड़ा करके देखिए अगर ये स्लिप नहीं हो रहा है तो इसकी कंसिस्टेंसी एकदम सही है अब हम ओवन को प्रिहीट करेंगे इसके लिए हम एक प्लेट में पानी लेंगे इसे ओवन में रखकर एक सो साथ डिगरी पर प्रिहीट करेंगे जब तक ये प्रिहीट हो रहा है तब तक हम बेकिंग टे को ओईल से ग्रीस कर लेंगे और साइड में रखतेंगे आप हम केक के बैटर में एक वाइट और सुगर के जो मिक्षर बनाकर रखा था उसे थोड़ा थोड़ा एडर करेंगे और अच्छे से मिक्ष करेंगे इसे हमें हलके हाथों से मिक्स करना है आप देख सकते हैं कि एक white का mixture डालने के बाद हमारा thick butter fluid हो गया है इसे हमें बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है जब तक हमारा cake का butter ready होता है तब तक आप मेरे वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें और अगर recipe ज़्यादा अच्छी लगे तो comment भी कर दीजिए और नहीं अच्छी लगी तो dislike का button भी है लेकिन इसे आप ना ही दबाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा बेटर की consistency बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए अब इसे बेकिंग ट्रे में डालकर हलका डैप करेंगे जिससे साड़े एयर बबल्स निकल जाए अब इसे प्री हीट अवन में पानी के उपर रख देंगे क्योंकि मेरा केक्टिन बॉटम से खुलने वाला है तो हम इसे दूसरे ट्रे में डालकर रख रहे हैं अगर आपका बेकिंग ट्रे बॉटम से खुलने वाला नहीं है तो आप इसे डारेक्ट पानी वाले ट्रे में रख सकते हैं अब इसे 107 डिग्री पर ही आधे घंटे के लिए बेक करेंगे, 30 मिनट बाब टमप्रेचर को 150 डिग्री करके 35 से 40 मिनट और बेक करेंगे, किसी किसी आवन में ये ज्यादा या कम टाइम ले सकता है, तो आप इसे बीच बीच में चेक करते रहिए देखिए हमारा केक रेडी हो गया है, अब हम इसे बेकिंग ट्रेस से बाहर निकाल कर थोड़ा ठंदा होने के लिए रख देंगे जब केक रूम टमप्रेचर पर आ जाए तो 30 मिनट के लिए इसे फ्रीज में रख देंगे अब हमारा केक हो गया है ठंधा, अब हम इसकी स्लाइसिंग कर लेंगे इसके लिए सबसे पहले उपर वाली लेयर को हटा कर केक को इवेन कर लेंगे अब इनको दो इक्वल ठिकनेस की स्लाइस में कट कर लेंगे अब केक बोर्ड पर एक स्लाइस को रखकर उस पर थोड़ा सा सुगर सीरप डालेंगे अब इसके उपर चॉकलेट गनास हमने जो फ्रीज में रखा हुए था वो इस्प्रेट कर देंगे अब इसके उपर दूसरा केक स्लाइस रखकर केक को तीस मिनट के लिए फ्रीज में रख देंगे अब हम वेपिंग कीरीम बना लेते हैं इसके लिए हमने दो कप पिप्ट पाउडर लिया है अब इसमें एक कप चिल्ड वाटर थोड़ा थोड़ा आड़ करेंगे और बीट करेंगे दो कप पाउडर में हमने एक कप पानी यूज किया है अब इसमें एक चमाज वेनिला एसंस डाल कर मिक्स कर देंगे इसे हमें तब तक बीट करना है जब तक कि इसमें स्टिफ पीक ना बन जाए तो अब हमारी बिप्ट क्रीम रेडी है अब थोड़ी सी क्रीम अलग बॉल में निकाल कर इसमें जल फूट कलर आड़ करेंगे और मिक्स कर देंगे मैंने पिंक और ग्रीन कलर यूज किया है आप अपनी पसंद का कोई भी कलर यूज कर सकते हैं अब क्रीम को पाइपिंग बैग में फिल कर लेंगे और आपको जो भी डिजाइन बनानी है उसी हिसाब से नोजल यूज कर सकते हैं अब piping bag को फ्रीज में रख देंगे अब केक को फ्रीज से निकाल कर उस पर white cream से layering करेंगे जब layering हो जाये तब chocolate ganache जो हमने room temperature पर रखा था उसे केक के उपर फैला देंगे और spatula की help से हलके हाथों से evenly spread कर देंगे मैंने cake के नीचे butter paper रख दिया था जिससे cake board गंदा ना हो अब cake को 45 मिनट से एक घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे जिससे हमारा chocolate अच्छे से set हो जाए एक घंटे बाद cake को फ्रीज से बाहर निकाल कर butter paper हटा देंगे अब हम cake को decorate करेंगे आप अपनी पसंद का कोई भी डिजाइन बना लें मैंने बहुत ही आसान और simple तरह से decorate किया है मैंने इसमें इस तरह से flowers बना कर लगा दिये हैं और साथ ही इसे इस प्रिंकल से decorate कर लिया है तो अब हमारा चॉकलेट केक रेडी है तो फ्रेंड्स अब हमारा चॉकलेट केक रेडी है फ्रेंड्स देखिए यह कितना beautiful बना है और यह बहुत ही ज्यादा सॉक्ट और टेस्टी है अब आप भी इस new year में रेश्पी को जरूर ट्राइ करें होप्फुली यह आपको बहुत पसंद आएगी ऐसे ही टेस्टी रेश्पी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राय करना बिल्कुल न भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खात यह मैं खिलाते रही है विद नीलम्स किचन फियस्टाव